यह तो सुना ही होगा कि माबाब के कर्मों का फल उसकी संतान को तो भुगतना पड़ता है लेकिन यह कहावत महुरानीपूर प्रतक्षी रूप से देखने को बिल रही है जहाँ पिता द्वारा बाइक चोरी कर अपने बेटे को चलाने को दे दी गए लेकिन इसके बाद गाड़ी मालिक को पता चला तो उसने बाइक के साथ बेटे को भी दिरखतार करवा दिया मामला महुरानीपूर गुतवाली शेत्र के कसवा रानीपूर के लोहर गाओं का है जहां रहने वाली देडुका ने बताया उसके पती गोविन ने दूसरी साधी कर ली और पिछले दस वर्सों से बहें मेहनत मचदूरी कर के अपने दोनों बच्चों को पती से अलग रख कर उनका पालन पोशन कर रही थी लेकिन कुछ दन से उनका पती संपर्क में आया उसके पती ने एक मोटर साइकल दी और घर आया उसने अपने बेटे को मोटर साइकल चलाने को दे दी और कहा कि यह गाड़ी तुम्हारे लिए खरी दी है बेटा खुसी खुसी गाड़ी चलाता रहा लेकिन एक दिन गाड़ दिन से पुलिस ने बेटे को थाने में बिठा के रखा है तो वहीं रेड़का ने अपने बेगुनाय बेटे को छोड़े जाने के लिए पुलिस अजीकारियों से मिन्यत्ते लगाई है पहिला का कहना है कि उसके बेटे को छोड़ दो और आरोपी पिता को गरफतार कर जेल भेश दो लेकिन बाप के गुणाहूं कि सजा बेटे को मत दो लेकिन फिलाद पुलिस बाप को पकड़ने में तो नाकाम है जब कि बेटा अपने पिता की कर्मों की सजा मुगत रहा है लेकिन फिलाद पुलो नहीं हम खाइट के लिया लिस्ते दारी में से तो महां मुड़ा चला उत फिर रहा हूं तो सब रहा है रानी पुर लेगा जैसे महू लेगा और बस रानी पर जिसकी गारी है ती उसने चीन लिया बस उसने पकर के हमारा मुड़ा को ठाने में बंद किय अब सहर जो बताओ कि हमारो मुड़ा का सूर है उसको खुपकरा जो निचूर है उस खुंपकरो न बद खुंपकरो आतफ को खुंपकरो बद को से यह अजिंवा फित आजी लाते है हां पिताजी लिया थर उसके है अवराणी पुर से अभी परिहार की रेपूर्ट